Hi, good evening everyone. Audit का पेपर हो गया कंप्लीट फाइनली नवंबर 23 एग्जाम्स का, and I am sure most of you would be feeling relaxed. बहुत खुश है नहीं है that's another matter, but audit का पेपर हो जाना अपने आप में एक बड़ा रिलैक्सेशन है। पेपर कैसा था? audit से एज सच घबराहट ही इतनी होती है कि पेपर ठीक ठाक भी चला जाए तो मन में अच्छा ही लगता है। इनफैक्ट ये ऐसा पेपर था जिसके कुछ क्वेश्चंस में आपको डेफिनेटली एक कॉन्फिडेंस आया होगा कि यार ये श्योर शॉट सही गए। कुछ क्वेश्चंस में आपको लगा होगा कि यार अपन ने कर तो दिया है, पर अब देखो इंस्टीट्यूट होपफुली यही सोच रहा है शायद जो हम चाह रहे हैं या लिख रहे हैं। और कुछ क्वेश्चंस ऐसे जो आते भी थे पर हम वहाँ पे याद नहीं रख सकते क्योंकि ओपन बुक एग्जाम होती तो फोड़ देते, बट कितना मेमोराइज करेगा, इतना लेंदी सिलेबस है, तो आते हुए भी हमको वहाँ पे डेफिनेटली सारे पॉइंट्स लिखने को नहीं मिलेंगे। ऐसे थियोरेटिकल कुछ क्वेश्चंस थे। ओवरऑल 18 क्वेश्चंस 19 क्वेश्चंस पेपर में आए जिसमें से आपको 15 अटेम्प्ट करने थे, और मुझे ऐसा लगता है कि इनमें से 10 क्वेश्चंस आपके ऐसे होंगे जिसमें आप कॉन्फिडेंटली श्योर शॉट कर पाएंगे अगर आपने पूरी audit पढ़ी है, भले ही सैम्पलिंग बेसिस पे पढ़ी है कि हर चैप्टर पूरा नहीं पढ़ा है, उसके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पढ़े हैं, क्योंकि एबीसी को मोरल इस पैटर्न को फॉलो किया पेपर ने, एंड uh, एक अच्छा स्प्रेड रखा, सभी चैप्टर्स से क्वेश्चन पूछे, किसी भी एक को ज़्यादा वेटेज नहीं दिया। एंड uh, इस पर्टिकुलर पेपर में आपने ये देखा कि अगर हमारी कवरेज पूरी रही है भले ही सैम्पलिंग बेसिस पे, पर हमने ऐसे छोड़े नहीं है कोई मेजर टॉपिक्स एक आध चैप्टर के अलावा, तो आप 10 क्वेश्चन कॉन्फिडेंटली एटलीस्ट कर सकते हैं, और 5 क्वेश्चंस में कहीं कुछ मिसिंग, कहीं कुछ ट्रिकी ऐसा लग रहा होगा आपको। पेपर अगर हम देखें तो शुरुआत में तो ऐसा लग रहा था शुरू के 5 क्वेश्चन देखते हुए कि ऐसे ही ऐसे ऐसे, और हमेशा ऐसा ही होता है कि पहला क्वेश्चन आपका स्टैंडर्ड्स का होता है जिसमें कंपलसरी क्वेश्चन आते हैं। फर्स्ट और सेकंड क्वेश्चन आपका ऐसे एस क्यू सी बेस था। थर्ड क्वेश्चन ऐसे 610 जैसा लगता है, इंटरनल audit चैप्टर का क्वेश्चन था, 610 से भी कर सकते हैं। In fact then second part में अगेन दो क्वेश्चन ऐसे रिलेटेड थे। Third you can say SA 705 और audit of consolidated financial statement related था। Then इसके बाद में नेक्स्ट जो आपका थर्ड क्वेश्चन था, इसमें स्पेशल audit शुरू हो गया, जिसमें एक टैक्स audit का क्वेश्चन जो हमेशा आता ही है, एक एनबीएफसी जो एक्सपेक्टेड था, एंड एक ऑटोमेटेड एनवायरनमेंट जो हर बार आता है। फोर्थ क्वेश्चन में कंपनी audit एलओडीआर का एक कनेक्टेड क्वेश्चन था, और बैंक और इंश्योरेंस कंपनी, कई बार इन दोनों में से एक आता है एक नहीं आता है, इस बार दोनों आ गए। और एबीसी क्योंकि फॉलो क्यों किया, क्यों क्योंकि आपको याद होगा जब आपके एसएफएम के पेपर के बाद मैंने एक शेयर किया था आपके साथ रिव्यू, तो मैंने आपको कहा था उसमें नंबर 1, जब करके आओ तो आप सबसे पहले peer review, quality review, professional ethics और लाइबिलिटीज ऑफ ऑडिटर उसी दिन कर लेना। और अगले दिन के स्केड्यूल में मैंने आपको कहा था बैंक audit इंश्योरेंस ज़रा भी मत छोड़ना, एफिशिएंसी लेवल जब आपके ठीक ठाक रहते हैं तब ये दोनों चैप्टर्स कर लेना। मैंने कहा था आपको छोड़ना है तो investigation, internal audit, operational audit, in fact investigation करना है, इंटरनल ऑपरेशनल audit वाला चैप्टर आप स्किप कर देना, वो ऐसे 610 को आप थोड़ा सा क्विक करके भी सॉल्व कर पाते। तो एबीसी फॉलो किया पैटर्न ने। एनीवेज।
देन अगर अपन क्वेश्चन फाइव पर आते हैं तो question number five was ethics, quality review और पीएसयू। क्वालिटी रिव्यू इतना ज़्यादा लेंदी चैप्टर है, उसका ऐसा थ्योरी क्वेश्चन पूछा कि कम वक्त उसके चक्कर में एथिक्स क्योंकि था तो करना तो था ही, क्योंकि एथिक्स तो बढ़िया ही रहता है हमारा, उसके चक्कर में ये क्वेश्चन भी करना पड़ गया। मोस्टली स्टूडेंट्स को कुछ याद आया होगा तो लिख पाए होंगे। पीएसयू आपने देखा भी होगा तो आप कॉम्प्रिहेंसिव audit का क्वेश्चन था, सिंपल पाँच पॉइंट्स लिखने थे, एकदम प्लेन वेनीला मार्क्स थे अगर आपकी मेमोरी वहाँ पे आपका साथ दे गई तो। सिक्स क्वेश्चन आइडियली मे बी आपने स्किप किया होगा करने के लिए, इसमें एक इन्वेस्टिगेशन का क्वेश्चन था जो इनडायरेक्ट तरीके का क्वेश्चन था, audit of CFS related there was this particular direct question, और एक आखिरी ऑप्शन में क्वेश्चन था जिसमें एथिक्स और सेकंड पार्ट में एथिक्स और लाइबिलिटीज ऑफ ऑडिटर का डिस्कशन था। तो ओवरऑल अगर आप देखें तो सबसे ज़्यादा वेटेज एस का रहा with five questions. Ethics had just two questions, usually three आते हैं, कम कर दिया। Company audit LODR related two questions including CFS, एक एसए का क्वेश्चन आप एसए या सीएफएस कहीं पे भी डाल सकते हैं, और स्पेशल audit के नौ अलग अलग चैप्टर के एक एक क्वेश्चंस पूछे गए। ये आपका ओवरऑल ब्रेकअप था। Very quickly going to these particular questions, not discussing, no spoilers. आपने जो किया है बढ़िया किया है, अब आप लॉ पे लग चुके हो, इसीलिए मैं रिव्यू लेट डाल रहा हूँ ताकि जिसकी ज़रूरत है बस वही सुनेगा, बाकी लोग ना सुने इसको। इसमें देखें question number one basically independence related था, आखिरी में लिखा है ऐसे, तो आप S Q C one S A two twenty दोनों के रेफरेंस से कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन अपने आप में थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन था जिसमें एज सच रिस्क असेसमेंट पे रिस्पॉन्स और एस्टिमेट्स दोनों की बात की गई थी। इसके बाद वाला क्वेश्चन आपका इंटरनल ऑडिटर के स्कोप रिलेटेड था कि भाई हम कई सारी चीज़ों के ऊपर रिपोर्ट कर सकते हैं, उससे रिलेटेड मैटर लिखना था। ये पहला क्वेश्चन आपका पहले एग्जाम में पूछा जा चुका है मई 2018 में। In fact this is basically stock verification 501 से रिलेटेड था। इसके बाद वाला ओपनिंग बैलेंस से रिलेटेड आपका क्वेश्चन था। सिमिलर uh, क्वेश्चन आपका एमटीपी में पहले कभी आ चुका है। इसमें प्राइमरली आपको ओपनिंग बैलेंसेस चेक करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी रिलेटेड बात थी। सी पार्ट पे अगर आप बात करें तो this was again relating to audit of CFS, जिसके अंतर्गत कंपनी ने कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रिपेयर नहीं किए, तो आपको अपना ओपिनियन किस तरह से मॉडिफाई करना है, एडवर्स ओपिनियन देना है, जो भी है उसके रेफरेंस में आप सेवन जीरो फाइव प्लस के रेफरेंस में आप आंसर देंगे। देन इसके बाद ये आपका टैक्स audit रिलेटेड क्लॉज था। एज सच टैक्स audit में these are one of the important clauses, जिसमें आपका सेक्शन 56 के अंतर्गत टू टेन कौन सा सब सेक्शन क्लॉज के अंतर्गत you have to report this particular thing, तो इसमें पचास हज़ार से कम की वैल्यू थी। ये आपका थोड़ा सा इनडायरेक्ट क्वेश्चन पूछा था, सीधा सीधा नहीं पूछा था कि इंडेस के अनुसार बनाने, तो मोस्टली आपको इंडेस में क्या डिफरेंट होता है इसके कंपैरिजन में वो चीज़ें शायद मेंशन करना चाहिए।
ऑटोमेटेड एनवायरनमेंट का डायरेक्ट क्वेश्चन था आपका डेटा एनालिटिक्स से रिलेटेड, उसमें आपको डेटा एनालिटिक्स की कवरेज बतानी थी। Then in this particular question आप रिजाइन कर रहे हैं तो आपको कंपनीज एक्ट में क्या क्या करना है और एल ओ डी आर के अंतर्गत रेजिग्नेशन ऑफ ऑडिटर में उसे कम्युनिकेट करना पड़ता है, वो प्रोसेस आपको शेयर करना। इंश्योरेंस में थोड़ा सा इनडायरेक्ट क्वेश्चन पूछा था ट्रेड क्रेडिट इंश्योरेंस और उसके फीचर्स के बारे में। एनपीए की सेल का प्रोविजन था, तो इसमें आपको याद हो तो जो एमसीक्यू का रिवीजन हमने किया था उसमें एन पी एस के प्रोविजंस होते हैं कि कितने साल बाद आप एन पी ए सेल कर सकते हो, उससे रिलेटेड शायद आपको इसमें आंसर देना था। ये आपने बस चैप्टर किया होगा कॉम्प्रिहेंसिव audit, तो उसके पॉइंट्स मेंशन करने थे। टेक्निकल रिव्यू और रिपोर्ट कितनी तरह की देता है और देते समय किन फैक्टर्स को दिमाग में रख के वो अपनी रिपोर्ट बनाता है, क्वालिटी रिव्यू से रिलेटेड क्वेश्चन था। ये क्वेश्चन एथिक्स का है, आपके आरटीपी एमटीपी में पहले आ चुका है। Company audit journal, professional journal में परमिशन की ज़रूरत नहीं है उससे related. And then audit of consolidated financial statement में मैंडेटरी कब है और क्या केसेस में आपके पास एग्जाम्पशन है। इन्वेस्टिगेशन कौन रियल ओनर्स हैं। एंड देन एथिक्स थोड़ा सा इनडायरेक्ट क्वेश्चन था बेसिकली कि आपको फीस के एडवांस में मिलेगी तो इंडेटनेस काउंट होगी। इसका ऑल्टरनेट क्वेश्चन में आपको आखिरी में पूछा गया था डिफरेंट एक्ट, तो आपको आइडियली इनकम टैक्स एक्ट और कोड ऑफ एथिक्स दोनों के अंतर्गत इसका आंसर देना चाहिए था। तो this was the paper. Once again this facts holds true that a comprehensive good coverage and if you had good strong conceptual understanding of the paper, भले ही आप आखिरी समय पे चीज़ें रिवाइज नहीं कर पाए होगे, एक्सेप्ट कुछ कोर थ्योरी पॉइंट्स अगर आप देख ले, जैसे टेक्निकल रिव्यूअर वाला देख लो या कॉम्प्रिहेंसिव audit वाला देख लो, <clears throat> अगर आपका कंसेप्चुअली स्ट्रांग पड़ा हुआ होगा पेपर तो भले ही आपका आखिरी समय रिवीजन पूरा नहीं हो पाया हो आपके सेटिस्फैक्शन पे, फिर भी आप पेपर अच्छे से अटेम्प्ट करके आ पाए होंगे। एमसीक्यू रिवीजन वीडियो जो मैंने शेयर किया था, एमसीक्यू स्टूडेंट्स ने कहा थोड़े टिपिकल आए थे, ए लेंदी थे, बी पेपर भी एज सच ठीक था, लेंथ इन टर्म्स ऑफ कोई बहुत शॉर्ट नहीं था। प्लस एमसीक्यूज में थोड़ा स्टूडेंट्स को टाइम ज़्यादा लगा क्यों, क्योंकि ऑप्शंस भी काफ़ी अपने आप में इंट्रीग थे, एक जैसे दिखने वाले थे, कुछ ऐसे रिलेटेड क्वेश्चंस में भी थे। इंटीग्रेटेड एमसीक्यूज में ऐसा कुछ एज सच इंटीग्रेटेड जैसा कुछ था नहीं, इट्स जस्ट दैट असॉर्ट करके उन्होंने क्वेश्चंस बना के पूछ दिए। बट यस, एमसीक्यूज अपने आप में डूएबल थे, चैलेंजिंग थे। Overall I will not say paper was definitely easy, I will not say it was definitely tough. Not one of the papers जिसको देख के आपको मायूसी होगी, not one of the papers जिसको देख के आप बोलोगे पूरी तरह से फोड़ दिया, but yes you will be I mean relaxed after giving this particular paper. अपने एमसीक्यू वीडियोस और जो भी आपके साथ कंटेंट शेयर किया, किताबें शेयर करी, बुक्स आपको शेयर करी, ऑडियो पॉड्स के फीचर्स अगर आपने यूज़ किए, रिवीजन वीडियोस जितने भी दिए, ये सब आपको क्या कितने फ़ायदेमंद रहे, कभी आपको समय मिले तो कमेंट्स में ज़रूर लिखिएगा। That helps us to reinforce and focus on those things which are relevant for the student. Wish you all the very best. बहुत अच्छे से करिए कंपनी लॉ के पेपर को, फिर एग्जाम के बाद पूरे पेपर का डिस्कशन करेंगे। Thank you, bye, all the best.